सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ आज की इस क्लास में हम लोग के पढ़ेंगे LiterariTerms। LiterariTerms की ये मैराथन क्लास होने वाली है। आज की इस क्लास में हम LiterariTerms का कंप्लीट रिवीजन करेंगे। हर एक टॉपिक को, हर एक लिटरेरी टर्म को समझने का प्रयास करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। ये वे 50 क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम्स में पूछे हुए हैं या फिर जो किसी एक लिटरेरी टर्म को कंप्लीट एक्सप्लेन करने के लिए बनाए हुए होते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चंस हमने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं। क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों का है सोनेट इज। ये जो क्वेश्चन है ये आपको इसलिए समझाया जा रहा है कि आप जब आंसर करें तब आपको चारों के चारों ऑप्शंस पढ़ना बहुत जरूरी होता है। कई बार लगता है कि पहला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है, जबकि वो आंशिक रूप से सही होता है, यानी आधा सही होता है, और आप उसी को टिक कर लेते हैं और आपका जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाता है। देखिए क्या है, a sonnet is a 14 line poem. ये ए ऑप्शन है और ऐसा लगता है कि ये सही ऑप्शन है, क्योंकि जब भी हम पढ़ते हैं तो यही पढ़ते हैं कि सोनेट 14 लाइन की एक पोएम होती है। लेकिन नीचे वाला ऑप्शन देखिएगा, एस 14 लाइन पोएम इन आईएम्बिक पेंटामीटर। दूसरे में कहा हुआ है कि वो 14 लाइन की पोएम जो आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी होती है केवल वो सोनेट होती है। ऊपर वाले में लिखा हुआ है 14 लाइन की पोएम सोनेट होती है, नहीं, हर 14 लाइन की पोएम सोनेट नहीं होती है। वे 14 लाइन जो आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी होती हैं वे क्या कहलाती है, वे 14 लाइन एक सोनेट कहलाती है। समझ में आ गई बात? इसलिए ये आंसर जो है इसका इनकरेक्ट हो गया और ये इसका सही हो गया। तीसरा ऑप्शन देखिएगा, a 14 line poem divided into octave and sestet. एक 14 लाइन की पोएम जो ऑक्टेव और सेस्टेट में बटी हो वो सोनेट कहलाती है। ये बात भी आंशिक रूप से सही होती है। हर सोनेट ऑक्टेव और सेस्टेट में नहीं होती है, ये हम जानते हैं। केवल Italian sonnet, Petrarchan sonnet, classical sonnet और जिसको आप मिल्टोनिक सोनेट, एक ही सोनेट के अलग-अलग नाम हैं ये, केवल उसी में क्या होता है, ऑक्टेव एंड सेस्टेट होता है। समझ में आ गई बात? इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका ये बी आंसर है इसका। अब आप, आपको यह समझना चाहिए कि पेंटामीटर क्या होता है। पेंटा का मतलब होता है 5, पाँच मीटर होती हैं इसमें, यानी इसमें टेन सिलेबल होते हैं, दस सिलेबल होते हैं। वे दस सिलेबल भी किसमें होते हैं? आईएम्बिक पैटर्न में होते हैं। आईएम्बिक पैटर्न का मतलब क्या होता है? जैसे हिंदी में गुरु लघु गुरु लघु छोटी बड़ी मात्राएँ होती हैं, बिल्कुल उसी तरीके से इंग्लिश में भी सिलेबल पे जोर दिया जाता है और किसी पे नहीं दिया जाता है, यानी स्ट्रेस्ड और अनस्ट्रेस्ड सिलेबल होते हैं। तो आईएम्बिक जो है उसमें किस प्रकार का पैटर्न होता है ये हम नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ेंगे, लेकिन आपको याद ये रखना है कि सोनेट जो है वो आईएम्बिक मीटर में लिखी जाती है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि सोनेट किस प्रकार के मीटर में, तो आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है, आईएम्बिक मीटर में लिखी जाती है, ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ए सोनेट लाइन कंटेन्स, एक सोनेट लाइन में ये जो क्वेश्चन पूछा हुआ है ये आईएम्बिक पेंटामीटर को ही एक्सप्लेन किया हुआ है। क्या है भाई देखिएगा, a stress syllable followed by an unstressed syllable, क्या ये होता है या फिर एन अनस्ट्रेस्ड, ये देखिएगा आईएमबी का मतलब यही होता है, I A M B I C, iambic का मतलब ये होता है कि जिसमें एन अनस्ट्रेस्ड सिलेबल, एक अनस्ट्रेस्ड सिलेबल जो है that is followed by a stress syllable, एक पहले अनस्ट्रेस सिलेबल आता है उसके बाद एक स्ट्रेस सिलेबल आता है। समझ में आ गई? इस प्रकार का जो पैटर्न होता है वो किसमें होता है? सोनेट में होता है, इसलिए आपको ये आंसर इसका लिखना है, बी आंसर इसका। क्लियर हो गई बात भाई? अभी तक हमने पढ़ा कि सोनेट चौदह लाइन की पोएम होती है जो आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखी जाती है। पेंटामीटर का मतलब उसमें पाँच मीटर यानी दस सिलेबल होते हैं। आईएम्बिक का मतलब यह होता है कि अनस्ट्रेस्ड सिलेबल जो होता है उसके बाद में क्या आता है? स्ट्रेस सिलेबल आता है। क्लियर हो गई बात भी यहां तक? चलो नेक्स्ट देखते हैं। फटाफट पचास क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे ताकि आपका कम समय में फटाफट रिवीजन हो जाए। Who is considered the father of sonnet? Sonnet का फादर किसे कहा जाता है? कई प्रकार से इस क्वेश्चन को पूछा जाता है। सबसे पहले ये देखिएगा, यदि आपके ऑप्शन में क्वेश्चन ये हो, who is considered the father of sonnet, who is considered the originator of sonnet, और यदि ऑप्शन में आपके पास डा लेंटिनी हो, तब आपका आंसर डा लेंटिनी ही होना चाहिए, because यही वो इटालियन पोइट था जिसने सबसे पहले सोनेट की शुरुआत की। हालांकि इसने कोर्ट सोनेट की शुरुआत की थी, लेकिन सोनेट की शुरुआत यहीं से मानी जाती है। यदि ऑप्शन में आपके पास ये है तो आपका आंसर ये होना चाहिए।
लेकिन बहुत बार इस क्वेश्चन को पूछा हुआ है और ऑप्शन में डा लेंटिनी कहीं होता ही नहीं है और कोई और होता है, कौन? पेट्राक होता है। तब आपका आंसर क्या होना चाहिए? पेट्राक होना चाहिए, because Petrarch is considered the father of sonnet और उसी के नाम पे पेट्राकन सोनेट कहा जाता है। समझ में आ गई बात? अब एक क्वेश्चन और आता है इसमें, वो क्या आता है? Who is considered the father of English sonnet? Who is considered the father of English sonnet? अब यहां आपको एक बात समझनी है, यहां इंग्लिश सोनेट का मतलब वो सोनेट नहीं जो शेक्सपियर ने लिखी थी, उसका जिक्र नहीं है। यहां इंग्लिश सोनेट से मतलब है सबसे पहले इंग्लैंड में जो सोनेट लिखी गई वो किसने लिखी, ये पूछना चाह रहे हैं। तो इंग्लैंड से दो राजनयिक जो हैं वो कहां गए? इटली गए, और उनका नाम क्या था? Watt and Surrey. Thomas Watt और ये सूरी दो गए। इन्होंने देखा वहां कि वहां क्या लिखी जा रही है, सोनेट लिखी जा रही है, तो इन्होंने भी आके क्या लिखी? सोनेट लिखी। इसलिए फादर ऑफ इंग्लिश सोनेट किसको कहा जाता है? What and सूरी को कहा जाता है। क्लियर भाई? अब देखिएगा कई बार एग्जाम में what and सूरी इस प्रकार से ऑप्शन आता है और कई बार एग्जाम में इस प्रकार से ऑप्शन आता है, कैसे? W Y A double T, Watt and Surrey. एक ऑप्शन में वॉट होता है, यानी बी ऑप्शन में ये हो गया और सी ऑप्शन में ये हो गया, ठीक है। और अब आपसे पूछा कि who is the father of English sonnet, आपने यहां से याद किया था what and सूरी, लेकिन ये नहीं है, ये तो अलग-अलग है। तब आप इसको लिखेंगे Thomas Watt, he is considered the father of English sonnet, क्योंकि इसने सोनेट लिखी और इनको सूर्य को जो ब्लैंक वर्स का फादर कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले ब्लैंक वर्स शुरू की थी। समझ में आ गई बात भैया? कोई दिक्कत यहां तक? चलो आगे बढ़ते हैं। किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो आप लोगों को आज अच्छे ढंग से समझ लेना है ताकि लिटरेरी टर्म्स कभी भी गलत ही नहीं हो। The birth place of sonnet is, sonnet का बर्थ प्लेस किसे कहा जाता है? इटली को कहा जाता है, क्योंकि डा लेंटिनी भी इटालियन पोइट और पेट्राक भी इटालियन पोइट, इसलिए इसकी शुरुआत कहां से? इटली से, इसलिए हम क्या लिख देंगे? इटली लिख देंगे। थर्टीन सेंचुरी में किसने शुरू की? डा लेंटिनी ने शुरू की, उसके बाद पेट्राक ने शुरू की, तो ये आंसर भी हमारा हो गया है। अब देखिएगा question number five, which of the following is not a type of sonnet? इनमें से कौन सा सोनेट का प्रकार नहीं है? सोनेट को अलग-अलग ढंग से बांटा जाता है, उनकी जो स्टेंजिक स्ट्रक्चर होती है, उनके जो स्टेंजा पैटर्न होता है, उस आधार पे सोनेट को कई भागों में बांटा जाता है। उनमें से कौन सा प्रकार ये नहीं है? शेक्सपियरियन सोनेट एक सोनेट होती है, मिल्टोनिक सोनेट एक सोनेट होती है और कर्टल सोनेट एक सोनेट होती है। कोडेड सोनेट एक सोनेट का और प्रकार होता है कोडेड सोनेट, आगे हम क्वेश्चन में देखेंगे उसको भी। लेकिन पेस्टोरल प्रकार की कोई सोनेट नहीं होती है। पेस्टोरल का संबंध केवल और केवल रूरल से होता है, पेस्टोरल का संबंध केवल और केवल सेपर्ड से होता है, पेस्टोरल का संबंध केवल और केवल नेचुरल एटमॉस्फेयर से होता है, उसका किसी भी इस प्रकार से संबंध नहीं है। अब देखिएगा आपको शेक्सपियरियन सोनेट में क्या-क्या याद रखना है। इसका स्टेंजिक पैटर्न याद रखना है। क्या याद रखना है इसका? स्टेंजिक पैटर्न याद रखना है, यानी इसमें किस प्रकार से स्टेंजाज होते हैं। इसमें तीन क्वाट्रेन होते हैं। क्या होते हैं इसमें? तीन क्वाट्रेन होते हैं और एक क्या होता है? कपलेट होता है, यानी दो लाइन का एक स्टेंजा और चार-चार लाइन के कितने होते हैं? तीन होते हैं। ये याद रखना आपको। इसकी राइमिंग स्कीम आपको याद रखनी है, इसके राइमिंग स्कीम आपको याद रखनी है। क्या राइमिंग स्कीम होती है, फटाफट लिखने की कोशिश कीजिएगा। शेक्सपियरियन सोनेट की राइमिंग स्कीम क्या होती है? इसमें जो राइमिंग स्कीम होती है इंटरनल राइमिंग स्कीम होती है, A B A B C D C D E F E F और जी जी, ये इसकी राइमिंग स्कीम होती है। यानी ये सोनेट जो है ये किससे कंक्लूड होती है? एक राइमिंग कपलेट से होती है। राइमिंग कपलेट का मतलब एक ऐसा कपलेट जिसकी सेम राइमिंग स्कीम हो, उसको कहते हैं राइमिंग कपलेट। तो ये क्या हो गई आपकी, समझ में आ गई बात भाई? तो ये आपको इससे याद रखना। मिल्टोनिक सोनेट, हाँ इसका नाम क्या है दूसरा? शेक्सपियरियन सोनेट का दूसरा नाम है इंग्लिश सोनेट। क्या कहते हैं इसको? इंग्लिश सोनेट कहते हैं, इंग्लिश सोनेट। ये बात भी समझ में आ गई। दूसरा मिल्टोनिक सोनेट, इसमें भी आपको यही याद रखना है क्या, इसका स्टेंजिक पैटर्न। इसमें क्या होता है? ऑक्टेव होता है, ओ सी टी ऑक्टेव होता है, और क्या होता है? सिस्टेट होता है। ऑक्टेव और सिस्टेट। पहली आठ लाइन है वो क्या कहलाती हैं? ऑक्टेव कहलाती हैं। लास्ट वाली सिक्स लाइन जो क्या कहलाती हैं? सिस्टेट कहलाती हैं। ठीक है, इन दोनों के बीच में एक वोल्टा होता है, V O L T A. वोल्टा का मतलब होता है turning point, T U R N I N G, turning point. Exam में पूछ सकते हैं वोल्टा का मतलब क्या होता है। वोल्टा टर्निंग पॉइंट होता है। मिल्टोनिक सोनेट में वोल्टा कहां होता है? आठवीं लाइन के बाद होता है, नौवीं लाइन के पास होता है। ठीक है, अब इसके भी आपको क्या याद रखनी चाहिए, राइमिंग स्कीम इसकी भी याद रखनी चाहिए। इसकी जो राइमिंग स्कीम होती है वो क्या होती है? A B B A, A B B A, उसके बाद में A B B A C D E, सी डी ई, और कई जगह ई की जगह सी सी भी लिखा होता है, ठीक है। तो ये किसकी राइमिंग स्कीम हो गई? ये आपकी देखिएगा A B B A, A B B A, C D C, C D C या फिर C D E C D, ये किसकी राइमिंग स्कीम हो गई आपकी? ये मिल्टोनिक सोनेट की राइमिंग स्कीम हो गई। क्लियर हो गई बात भाई? चलो आगे चलते हैं। कर्टल सोनेट, कर्टल सोनेट के बारे में क्या-क्या बात याद रखनी है आपको? कर्टल सोनेट जो है ये जी एम हॉपकिंस ने लिखी थी। किसने लिखी थी भाई? जी एम हॉपकिंस ने, H O P K I N S. G M Hopkins ने क्या लिखी? कर्टल सोनेट लिखी। इसमें कितनी लाइन होती है? इसमें साढ़े दस लाइन होती है। कितनी लाइन होती है इसमें? साढ़े दस लाइन होती है। लेकिन एग्जाम में साढ़े दस लाइन का ऑप्शन नहीं आए तो क्या करोगे? इसमें ग्यारह लाइंस होती हैं। कितने होती हैं? ग्यारह लाइंस होती हैं। अगर ऐसा भी नहीं आया एग्जाम में और एग्जाम में यह पूछ लिया कि जो रेगुलर सोनेट होती है उसका कितना पार्ट होता है, तो ये three fourth of regular sonnet होती है। कितनी होती है बेटा ये? रेगुलर सोनेट का तीन बटा चार हिस्सा होता है। क्लियर होगी बात यहां? ठीक है, तो ये आपको चीजें याद रखनी है। एक एक दो दो यदि एग्जांपल्स याद रह जाएं तो भी ठीक है। एक कोडेड सोनेट होती है, उसका अलग से क्वेश्चन बनाया हुआ है, उसको अलग से पढ़ेंगे। मिल्टोनिक सोनेट के और कौन-कौन से नाम हो सकते हैं? मिल्टोनिक सोनेट के पेट्राकन सोनेट हो सकता है, इटालियन सोनेट हो सकता है, क्लासिक सोनेट हो सकता है। ये सारे किसके नाम हैं? मिल्टोनिक सोनेट के नाम हैं। चलो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। शेक्सपियरियन सोनेट कंटेन्स, शेक्सपियरियन सोनेट में क्या-क्या होता है देखिएगा। Three quatrains and a couplet, three quatrain and a couplet चर्चा ऊपर कर चुके हैं। नेक्स्ट देखते हैं seven question, question number seventh. A concluding rhyming couplet is the characteristic of, a concluding rhyming couplet कौन से प्रकार की सोनेट की विशेषता होती है, कौन से प्रकार की होती है भाई? देखिएगा शेक्सपियरियन सोनेट की होती है। उसी में हमने देखा था क्या लास्ट में जी जी आ रहा था, तो वो क्या था? कंक्लूडिंग राइमिंग कपलेट था। ठीक है भाई, स्पेंसरियन सोनेट भी पढ़ेंगे हम। Miltonic sonnet contains, Miltonic sonnet में क्या होता है, क्या होता है भाई? एक ऑक्टेव होता है और एक क्या होता है? सेस्टेट होता है। ऑक्टेव में कितनी लाइन होती है? आठ लाइन होती है। सेस्टेट में कितनी लाइन होती है? छह लाइन होती है। आपसे इनकी राइमिंग स्कीम भी पूछी जा सकती है, उसको भी आप जरूर याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा। Question number nine, what is volta in Petrarchan sonnet? Petrarchan sonnet में वोल्टा क्या होता है? वोल्टा टर्निंग पॉइंट होता है। बेसिकली क्या होता है कि पेट्रार्कन सोनेट में मूड जो होता है, जो पहले आठ लाइन में पेसिमिस्टिक होता है और बाद वाली छह लाइन में क्या होता है, ऑप्टिमिस्टिक होता है। तो चेंज जो होता है, चेंज इन द थॉट, उसको क्या कहा जाता है? वोल्टा कहा जाता है। ऐसा नहीं है कि वोल्टा केवल और केवल मिल्टोनिक सोनेट में ही होता है, वोल्टा शेक्सपियरियन सोनेट में भी होता है, लेकिन वहां तीन क्वाट्रेन के बाद, पहले तीन क्वाट्रेन के बाद यानी बारह लाइन के बाद जो बची हुई दो लाइनें होती हैं, यानी बारह लाइन के बाद उसमें क्या होता है, वोल्टा होता है। क्लियर होगी बात भैया? चलो फटाफट नेक्स्ट, जितनी जल्दी हो सकती है हम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये रिवीजन है, ये क्वेश्चंस की टेक्निक समझने का टाइम है। Spenserian sonnet is a sonnet nearest to, Spenserian sonnet कौन सी सोनेट के नजदीक होती है, कौन सी सोनेट के नियरेस्ट होती है, तो वो है शेक्सपियरियन सोनेट। यहां थोड़ी बात समझने की है। स्पेंसरियन सोनेट का एक नाम और भी होता है linked sonnet, L I N K D, linked sonnet भी कहते हैं इसको। लिंक्ड सोनेट क्यों कहते हैं? शेक्सपियरियन सोनेट को समझिएगा, उसमें कितने तीन क्वाट्रेन होते हैं और एक राइमिंग कपलेट होता है। बिल्कुल ऐसा ही किसमें होता है, स्पेंसरियन सोनेट में तीन क्वाट्रेन और एक राइमिंग कपलेट होता है, लेकिन इसकी राइमिंग स्कीम में थोड़ा अंतर होता है। इसकी राइमिंग स्कीम क्या होती है शेक्सपियरियन की? A B A B, C D C D, E F E F, G G, ये इसकी होती है। अब देखिएगा स्पेंसरियन सोनेट की क्या होती है, A B A B, B C B C, समझ में आ गया? अब देखिए इसमें अंतर देखिएगा, यहां जो बी है और यहां चेंज हो गई, क्या आ गई, सी आ गई, लेकिन स्पेंसरियन सोनेट में ये लिंक करती है यहां से, यानी ये बी जो है यहां और यहां भी किससे शुरू हो जाती है, बी से ही शुरू हो जाती है। तो ये क्या हो गया, लिंक हो गया, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, लिंक्ड सोनेट कहा जाता है। और इसी वजह से ये किसके नजदीक मानी जाती है, शेक्सपियरियन सोनेट के नजदीक मानी जाती है। क्लियर भाई एकदम? चलो नेक्स्ट देखिएगा, कर्टेल सोनेट वगैरह ये सब देख चुके हैं हम। Curtail sonnet were written by किसके द्वारा, जी एम हॉपकिंस। एक बहुत सुंदर इनकी है pied beauty, P I E D, pied beauty, B E A U T Y, pied beauty is an example of, pied beauty किसका एग्जाम्पल है तो आप बताएंगे कर्टल सोनेट का एग्जाम्पल। कर्टल का मतलब होता है काट कर छोटा करना, C U R T I L, curtail sonnet का मतलब होता है काट कर किसी चीज को क्या कर देना, छोटा कर देना, टू मेक शॉर्ट, किसी चीज को क्या करना, काट कर छोटा करना, इसलिए ये आपकी कर्टल सोनेट हो गई। आगे देखिएगा, which of the following is true about coded sonnet, इनमें से कौन सी बात कोडेड सोनेट के बारे में सही है? कोडेड का अर्थ क्या होता है पहले तो ये समझिएगा। कोडेड का मतलब होता है tail, T A I L, tail का मतलब क्या होता है, पूंछ होता है। टेल का मतलब क्या होता है भाई, पूंछ होता है। इसको टेल सोनेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, टेल्ड सोनेट भी कहते हैं, यानी पूंछ वाली होती है। इसमें क्या होता है, जो आपकी रेगुलर सोनेट होती है चौदह लाइन की, वो तो चौदह लाइन होते ही होते हैं, उसके बाद इसमें एक टेल और होती है एक पूंछ और लगी होती है, यानी ये एक्सटेंडेड सोनेट कहलाती है। क्या कहलाती है? E X T E N D E D, extended sonnet कहलाती है, एक्सपेंडेड सोनेट कहलाती है, यानी ये विस्तृत सोनेट कहलाती है। जो रेगुलर सोनेट होती है उससे थोड़ी बड़ी होती है। आगे देखिएगा इसमें, A coded sonnet is an expanded version of the sonnet. Regular sonnet का एक्सपेंडेड वर्जन होता है, उसका थोड़ा विस्तार किया हुआ हिस्सा होता है, विस्तार किया हुआ प्रकार होता है। It consists of 14 lines in standard sonnet form followed by a coda और टेल। 14 लाइन तो क्या होती हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में होती हैं, उसके बाद में एक कोडा और होता है, और या फिर उसको क्या कह सकते हो, टेल कह सकते हो। ये जो कोडा होता है ये 7 लाइन तक का हो सकता है, यानी इसमें, अ, 15 से लेके 22 तक लाइन हो सकती है। कोडा एक लाइन का हो सकता है, कोडा 7-8 लाइन का हो सकता है, यानी इसमें जो लाइन हो सकती है वो 15 से लेके कहां तक हो सकती हैं, 22 तक इसमें सोनेट हो सकती हैं। ठीक है, सॉरी 15 से लेके 22 तक इसमें लाइंस हो सकती हैं। ठीक है, sonnet verse form is often used for satire. ये जो सोनेट है ये किसके लिए काम आती है, ज्यादातर सटायर के लिए काम आती है। Francesco Berni, B E R N I, Francesco Berni ने लिखी थी। किसने लिखी थी? B E R N I, Francesco Berni. याद नाम रख लेना, बर्नी याद रख लेना बस आप लोग, तो क्या याद रखना, बर्नी याद रख लेना। फ्रांसिस्को बर्नी ने क्या लिखी थी? कोडेड सोनेट लिखी थी। तो मुझे लगता है कि सोनेट में जो क्वेश्चन आएंगे वो यहां से आ जाएंगे, तो इसका ऑल ऑफ these सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा, which of the following is true, इनमें से कौन सा सही है। ये कर्टल सोनेट हो गया 11 का, उसके बाद में 12 का कोडेड सोनेट हो गया, उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 13 में चलते हैं और ये है आपका 13वां question, which of the following is true, इनमें से कौन सा सही है। ये जो क्वेश्चन है ये सोनेट सीक्वेंस का क्वेश्चन है। सोनेट सीक्वेंस क्या होती है? सोनेट को एक के क्रम में लिखा जाता है, उसको क्या कहते हैं? सोनेट सीक्वेंस कहते हैं। ठीक है, Astrophel and Stella is a sonnet sequence of 108, 108 line की सोनेट्स हैं, किसके द्वारा लिखी हुई है? सर फिलिप सिडनी के द्वारा लिखी हुई है। किसके द्वारा लिखी हुई है भाई? सर फिलिप सिडनी के द्वारा लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है? एस्टोफेल एंड स्टेला। क्या है एस्टोफेल एंड स्टेला? एक सोनेट सीक्वेंस है। क्या है ये? सोनेट सीक्वेंस है। इसमें कितनी सोनेट्स हैं? 108 सोनेट हैं। इतना याद आपको रखना है। पूछा जा सकता है कि एस्टोफेल एंड स्टेला किसकी सोनेट सीक्वेंस, तो आप बता देंगे सर फिलिप सिडनी की सोनेट सीक्वेंस है। Amoretti is sonnet sequence of 88 sonnets. इसमें कितनी है? 88 सोनेट है। नाम क्या है? एमोरेटी, और लिखी हुई किसकी है?
एडमंड स्पेंसर की। किसकी लिखी हुई है? एडमंड स्पेंसर की। देखिएगा, हमने जानबूझ के इस प्रकार के क्वेश्चंस बनाए हुए हैं ताकि एक क्वेश्चन में बहुत सारी बातें आप लोगों को पता चले, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको मिले। Delia is a sonnet sequence of 50 sonnets by Samuel Daniel. किसके द्वारा? सैमुअल डेनियल के द्वारा एक सोनेट सीक्वेंस लिखी गई जिसका नाम डेलिया था और उसमें कितनी सोनेट हैं? 50 सोनेट्स हैं उसमें। किसकी हैं भाई उसमें? 50 सोनेट्स हैं। तो ये क्लियर हो गया, इसलिए इसका आंसर भी क्या है? ऑल ऑफ these इसका आंसर हो गया। उसके बाद चली गया 14। अब आते हैं अपन एलेगरी पे। एलेगरी क्या होती है ये जानने का प्रयास करते हैं। Morning song, morning song elegy होती है। क्या होती है? Elegy, E L E G Y. Elegy को क्या कहते हैं? मॉर्निंग सॉन्ग कहते हैं, लेमेंटिंग सॉन्ग कहते हैं, पेंसिव सॉन्ग कहते हैं। Lamenting, L A M E N T I N G, lamenting song कहते हैं, ठीक है। Pensive, P E N S I V, pensive song कहते हैं। रिफ्लेक्टिव सॉन्ग कहते हैं, R E F L E C T I V, reflective song कहते हैं। ये सारे किसके नाम हैं? ये आपके सारे के सारे एलेजी के हैं। Story in verse, story in verse जो होती है यानी एक कहानी किसके माध्यम से, कविता के रूप में कहानी जो होती है उसको बैलेड कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको? Ballad, B A double L A D, ballad, ठीक है। A symbolic poem in which meaning is hidden under the lines, एक सिंबॉलिक पोएम, प्रतीकात्मक कविता जो होती है जिसमें जो मीनिंग होता है वो हिडन होता है, उसको क्या कहा जाता है? एलेगरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसमें? Allegory, A double L E G O R Y, ये एलेगरी होती है। समझ में आ गई बात? एलेगरी और क्या होती है? इसमें जो एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज होते हैं उसको पर्सोनिफाइड किया जाता है। एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज को किसके माध्यम से? Personification, P E R S O N I F I C A T N, किसके माध्यम से बेटा? पर्सोनिफिकेशन के माध्यम से या फिर मेटाफर के माध्यम से इसको अभिव्यक्त किया जाता है, उसको क्या कहते हैं? एलेगरी कहते हैं। समझ में आ गई बात भाई? चलो आगे देखते हैं। Question number 15, which of the following is a characteristic of allegory? Allegory की कौन सी विशेषता है इसमें देखिएगा। पहला, the expression of abstract ideas in concrete term. इसमें जो एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज होते हैं जैसे सिन है, डेथ है, ठीक है, ट्रुथ है, ये एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज होते हैं, इनको कॉन्क्रीट फॉर्म में बताने के प्रयास किया जाता है। मीनिंग लाइंग हिडन, इसमें जो मीनिंग होता है lying hidden under the lines, इसमें जो मीनिंग होता है वो थोड़ा सिंबॉलिक तरीके से होता है, स्पष्ट तरीके से नहीं बताया होता है। The expression of ideas usually moral और एथिकल, इसमें जो एक्सप्रेशन ऑफ आइडियाज होता है वो अक्सर या तो मॉरल होता है, यानी नैतिक बातें इसमें बताई जाती हैं। किसमें बताई जाती हैं? इसमें नैतिक बातें बताई जाती हैं। वो प्रतीकात्मक कविता जिसमें नैतिक बातों का जिक्र हो, जिसमें मीनिंग जो है वो हिडन हो, सिंबॉलिक हो, उसको क्या कहते हैं? एलेगरी कहा जाता है। तो इसमें भी क्या हो गया? ऑल ऑफ दीज इसका हो गया। उसके बाद देखिएगा, which of the following is an allegory. हमने क्या किया, पहले इसकी डेफिनेशन जानने की कोशिश की, उसके बाद क्या किया, उसकी विशेषताओं को जानने का कोशिश किया, उसके बाद क्या किया, उसके एग्जाम्पल्स को जानने की कोशिश की। यानी प्रयास ये कर रहे हैं कि कहीं से भी कोई बात छूटे नहीं, एक एक क्वेश्चन में तीन तीन चार चार एग्जाम्पल ले रहे हैं। अब देखिएगा, इसको हमने ई तक लेने का कोशिश किया है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स थे उनको डालने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, पहला देखिएगा फेरी क्वीन, ये एक एलेगरी है जो किसने लिखी? स्पेंसर ने लिखी। किसने लिखी बेटा ये? स्पेंसर ने लिखी। पिलग्रिम्स प्रोग्रेस, ये भी क्या है? एलेगरी है जो कि जॉन बनियान ने लिखी। इडल्स ऑफ द किंग, ये टेनिसन ने लिखी। किसने लिखी बेटा ये? टेनिसन ने लिखी। तो आपको याद रखनी है, ये क्या करनी है भैया आपको ये याद रखनी है। ये सारे के सारे जो एग्जांपल्स हैं, Faerie Queene, Pilgrim's Progress, Idylls of the King, Absalom and Achitophel, ये सारी के सारी किसके एग्जांपल्स हैं? एलेगरी की एग्जांपल्स हैं। तो आपको पूछे कि इनमें से कौन सी एलेगरी है, तब बताना आप पे, कहीं से भी कोई पूछे तो आप इसका आंसर करेंगे, हो गया ऑल ऑफ दीज। उसके बाद देखिएगा, Which of the following technique is used to present abstract in concrete form in allegory? वो कौन सी टेक्निक्स हैं जिससे एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज को कॉन्क्रीट फॉर्म में पेश करने का प्रयास किया जाता है? वो कौन से हैं? मेटाफर और पर्सोनिफिकेशन। एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज का क्या किया जाता है? पर्सोनिफिकेशन किया जाता है, फिर उनको, अ, जो प्रतीकात्मक रूप में लिखा जाता है। तो ये क्या है आपकी हो गई एलेगरी का टॉपिक लगभग कंप्लीट हो गए। ऐसे ही प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इसमें। उसके बाद आता है next point, ballad. Next point कौन सा है? बैलेड। देखिएगा, a simple story in verse dealing with patriotic और रोमांटिक थीम। इसमें हमने बैलेड की सारी विशेषताएं डेफिनेशन के साथ डालने की कोशिश की है। बैलेड क्या होती है? एक सिंपल स्टोरी इन वर्स होती है। हो सकता है कि आपको एग्जाम में केवल इतना ही पूछें, क्या story in verse is called ballad. इसकी थीम क्या होती है? Dealing with patriotic and romantic theme. इसकी जो थीम होती है बैलेड की, वो या तो पेट्रियोटिक होती है, देशभक्ति होती है, या फिर क्या होती है? रोमांटिक होती है। आपसे ये पूछें कि किस थीम पे लिखी जाती है, तो आप बताएंगे ये थीम पे लिखी जाती हैं।
Full of deeds of prowess, ये चमत्कार होते हैं, एंड सुपरनेचुरल हैपनिंग्स, इस प्रकार की चीजें भी इसमें होती हैं, जैसे rime of the ancient mariner, तो उसमें सुपरनेचुरल डीड्स के बारे में बताया हुआ है। ए फोक सॉन्ग, और बैलेड क्या होता है कि फोक सॉन्ग होता है। फोक सॉन्ग का मतलब क्या होता है? जो अपने, अ, लोकल भाषा में लिखा होता है उसको फोक सॉन्ग कहते हैं। जिस प्रकार से अपने यहाँ राजस्थानी गीत जो होते हैं, लोकगीत, वो क्या होते हैं? फोक सॉन्ग होते हैं। तो ये क्या है कि फोक सॉन्ग से डेवलप हुई लिटरेरी टर्म है, जिसको क्या कहते हैं? बैलेड कहते हैं। और डी ऑप्शन क्या हो गया? ऑल ऑफ these. ठीक है, डेफिनेशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा आप यहां से आराम से कर लोगे। उसके बाद देखिएगा question number 19, which of the following is characteristic of ballad? इनमें से कौन सी एक बैलेड की विशेषता है? पहला क्वेश्चन देखिएगा, a refrain at the end of stanza. Stanza के एंड में एक रिफ्रेन होता है। रिफ्रेन का मतलब यह होता है कि कोई फ्रेज या फिर कोई सेंटेंस रिपीट होता है। क्या होता है भाई? रिपीट होता है। जैसे बहुत सारे गानों के लास्ट में सेम लाइन आ जाती है, वो क्या कहलाती है? रिफ्रेन कहलाती है। तो बैलेड का जो है उसकी भी क्या विशेषता है? Refrain at the end of stanza. ठीक है, क्लियर होगी बात भाई। रिफ्रेन क्या होता है? रिपीटेशन होता है। रिपीटेशन ऑफ ए फ्रेज और of a sentence is called refrain. Forceful narration होता है, इसमें शानदार कहानी बताने का प्रयास किया जाता है, यानी एक नैरेटिव होती है इस, ठीक है। रिटर्न इन क्वाट्रेन, एक बात और देखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि बैलेड किस प्रकार के स्टेंजा में लिखी जाती है, तो बैलेड किसमें लिखी जाती है? क्वाट्रेन स्टेंजा में लिखी जाती है। और उसकी राइमिंग स्कीम जो होती है वो क्या होती है? Second rhyming scheme at rhyme at the end of the second and the fourth line, यानी ये आपका स्टेंजा हो गया, किसका? बैलेड का स्टेंजा है। तो दूसरी लाइन जो है वो किससे राइम करती है? चौथी लाइन से राइम करती है। इस प्रकार का जो स्टेंजा लिखा जाता है वो किसमें? बैलेड में लिखा जाता है। किसमें लिखी जाती है? क्वाट्रेन में। राइमिंग स्कीम अक्सर क्या होती है? दूसरी लाइन किससे राइम करती है? चौथी लाइन से राइम करती है। इंपर्सनल होती है, कैसी नहीं होती है? पर्सनल नहीं होती है, यानी सब्जेक्टिव नहीं होती है। क्या होती है? ऑब्जेक्टिव होती है। S U B J C T, subjective नहीं होती है, क्या होती है? ऑब्जेक्टिव होती है। क्या होती है बेटा? ऑब्जेक्टिव होती है। ठीक है, ये भी हो गया क्लियर। तो इसका आंसर क्या हो गया? ऑल ऑफ these हो गया। अब चलते हैं अपन question number 20, which of the following is an example of ballad? इनमें से कौन सा एग्जाम्पल जो है बैलेड का है? बैलेड का कौन सा उदाहरण है? पहले the rime of the ancient mariner, किसकी?
S T Coleridge की। किसकी भाई? S T C O L E R I D G, S T Coleridge की लिखी हुई बहुत शानदार बैलेड है। यदि बैलेड का कोई एग्जाम्पल एग्जाम में आया तो वो कौन सा आएगा? The rime of the ancient mariner आएगा। क्लियर होगी बात भैया? यस, ला बेला डेमसेल्स मर्सी, ये है जॉन कीट्स की। किसकी है भैया? जॉन कीट्स की। नाम याद रख लो बस, और कुछ नहीं है। ये ballad of East and West, Rudyard Kipling, Rudyard Kipling, K I P L I N G, Rudyard Kipling. और ये है आपका ऑल ऑफ दिस। यानी इस क्वेश्चन में क्या समझाने का प्रयास किया, इस क्वेश्चन में आपको बैलेड के एग्जाम्पल्स बताने की कोशिश की है। तो ये सारे क्या हो गए आपके एग्जाम्पल्स हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने अपनी बुक के Venus handbook of English literature में डाले हैं। बहुत शानदार पुस्तक है वो, हर बच्चे के पास, चाहे वो बच्चा सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहा हो, चाहे वो बच्चा फर्स्ट ग्रेड की कर रहा हो, चाहे वो बच्चा, अ, रीट की तैयारी कर रहा हो, या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, डीएसएसबी या फिर केवी, एचटेट, यूपीटेट, कहां से भी कुछ भी तैयार कर रहा हो, उस बच्चे के पास Venus handbook of English literature, Venus handbook of English literature, handbook of English literature, ये बुक होनी चाहिए। Dr. Ashok sharma मेरी लिखी हुई बुक है, आप कहीं से भी इस बुक को अरेंज कर लें, ऑनलाइन मंगवा लें, या फिर अपने आसपास के बुक स्टोर को बता दें कि भाई ये बुक मंगवा के दें। बहुत अद्भुत बुक है, इसमें बहुत सारी एग्जांपल्स, इस तरह की एग्जांपल्स हमने इसमें डालने की कोशिश की है। Question number 21, yes, what is broadside ballad? इस प्रकार के 1500 क्वेश्चन हैं उस बुक में, और थियरी भी है, ऐसा नहीं कि केवल क्वेश्चन ही हैं, हर क्वेश्चन के बाद क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन भी है उस बुक में। हर क्वेश्चन के बाद क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन है, पहले टॉपिक को थियोरेटिकल समझाया हुआ है, उसके बाद क्वेश्चंस हैं, पुराने एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चंस आ रहे हैं इसमें। What is broadside ballad? Broadside ballad क्या होती है? Ballad that is printed only on single side of the sheet. पहले सीट होती थी जिसपे लिखे जाते थे, तो सीट के एक साइड में लिखी जाती थी, दूसरी साइड में नहीं लिखी जाती थी। इस प्रकार की बैलेड को क्या कहते थे? ब्रॉड साइड बैलेड कहा जाता था। ठीक है भाई, question number 22, which of the following is characteristic of an epic? अभी हमने क्या पढ़ा? सोनेट पढ़ी, सोनेट के बाद क्या पढ़ी? एलेगरी पढ़ी, उसके बाद क्या पढ़ी? बैलेड पढ़ी, और अब क्या पढ़ रहे हैं? एपिक पढ़ रहे हैं। देखिएगा इस क्वेश्चन के माध्यम से एपिक को समझने की कोशिश करते हैं। Which of the following is characteristic of an epic? It is a long narrative poem. सबसे पहली बात तो ध्यान रखेंगे वो क्या है, ये बहुत लंबी पोएम होती है, ये नरेटिव पोएम होती है। ठीक है, जिस प्रकार से बैलेड नरेटिव पोएम होती है, किसी कहानी का वर्णन होता है, उस प्रकार से ये भी नरेटिव पोएम होती है। It deals with heroic figures. इसमें किसका वर्णन होता है? हीरोइक फिगर्स का वर्णन होता है। इसमें गॉड्स का वर्णन होता है, जी ओ डी एस। देखिएगा गॉड को जब आप पे एक लिखते हैं तो जी कैपिटल आता है, वो प्लूरल कर देते हैं तो जी क्या हो जाता है, सिंगुलर हो जाता है। गॉड्स लिखते हैं इसमें, ठीक है, सेमी गॉड्स, देवताओं के बारे में जिक्र होती है, सेमी गॉड्स, ठीक है। Supernatural human beings, super human powers, इनके बारे में इसमें लिखा जाता है। It deals with the subject of universal importance, इसमें यूनिवर्सल इंपॉर्टेंस के सब्जेक्ट को लिखा जाता है, यानी वैश्विक महत्व के विषय पर यह लिखी जाती है, छोटी-छोटी बातों पे इसको नहीं लिखा जाता है। It is written in elevated style, इसको एक शानदार स्टाइल में, सबलाइम स्टाइल में लिखी जाती है, ग्रैंड स्टाइल में लिखा जाता है। ये सारी बातें क्या हैं, सही हैं, ठीक है। आप देखेंगे कि ज्यादातर क्वेश्चन जो हैं उनके आंसर जो हैं ऑल ऑफ these हैं, वो इसलिए बताए हुए हैं ताकि आज आपका रिवीजन हो जाए, एक क्वेश्चन में कई बातें आ जाएँ। चलो नेक्स्ट देखते हैं question number 3, which of the following is not an example of epic. इस क्वेश्चन में हमने एपिक के सभी एग्जांपल्स डाल दिए हैं। कौन सा देखेगा, होमर का इलियाड किसका एग्जांपल है, एपिक का एग्जांपल है। होमर की ओडिसी किसका एग्जांपल है, एपिक का एग्जांपल है। वर्जिल का एनिएड किसका एग्जांपल है, एपिक का एग्जांपल है। ये पोइट्स हैं और ये इनके वर्क्स हैं, ठीक है। मिल्टन का पैराडाइज लॉस्ट क्या है, एपिक है। बस यही तो याद रखना आपको, और क्या याद रखना है। नेक्स्ट देखिएगा, एपिक is a, epic कैसा लिटरेचर होता है, सब्जेक्टिव नहीं। सब्जेक्टिव का मतलब होता है ऑथर अपने बारे में लिखता हो, तो ये सब्जेक्टिव नहीं होता है, क्लियर बात है, ठीक है। तो सब्जेक्टिव कौन होती है, लिरिक सब्जेक्टिव होती है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव लिटरेचर होता है, यानी किसी अन्य विषय पर लिखा जाता है। नैरेटिव लिटरेचर होता है, इसमें किसी कहानी का नरेशन होता है, वर्णन होता है, हमने पहले भी देखा, इसलिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, both B and C. Clear भाई। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर 25, एन एलेजी is, elegy क्या होती है। अब आगे हम किस पे, एलेजी पे। ए मॉर्निंग और कॉमेमोरेट सॉन्ग, बिल्कुल सही बात है। एलेजी जो होती है, कॉमेमोरेट का मतलब होता है किसी की याद में गाए जाने वाला गीत जो है वो क्या होती है, एलेजी होती है। मॉर्निंग का मतलब विलाप करना, लेमेंट का मतलब विलाप करना। अभी थोड़ी देर पहले मैंने लिखे थे ये सारे के सारे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा, which of the following is an example of elegy, इनमें से कौन सा एलेजी का उदाहरण है ये बताना आपको। पहला देखिएगा, ग्रे की एलेजी है, elegy written in country churchyard, बहुत शानदार एलेजी है। Elegy written in country churchyard, जब भी सबसे फेमस एलेजीज की बात आती है तो ये एलेजी बहुत ऊपर गिनी जाती है, इसलिए इसको जरूर याद रखेंगे। डब्ल्यू एच ओडन के in memory of W B Yeats, इसको भी याद रखेंगे। टेनिसन के इन मेमोरियम, टेनिसन के क्या है, इन मेमोरियम। तो ये एलेजी के एग्जाम्पल्स हैं, तो ऑल ऑफ these हो गया। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन नंबर 27, इसकी पीडीएफ भी, इसकी मैं पीडीएफ भी अपने टेलीग्राम चैनल Dr. Ashok Sharma पे डाल दूंगा, तो वहां से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। मोनेडी क्या होती है? मोनेडी होती है एलेजी का एक प्रकार। कौन सा प्रकार? प्रेजेंटेड बाय वन पर्सन, जिसमें एक ही आदमी रोना धोना कर रहा होता है, एक ही आदमी लेमेंट कर रहा होता है, उसको क्या कहते हैं? मोनोडी कहते हैं। ठीक है, तो इसमें ज्यादा समझने की बात नहीं। मोनो यानी क्या होता है? सिंगल। मोनो यानी क्या होता है बेटा? सिंगल होता है, इसलिए ये क्या कहलाती है? मोनोडी कहलाती है। क्लियर भाई? चलो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 28, which of the following is an example of monody? इनमें से कौन सा मोनोडी का एग्जांपल है, यानी एलेजी का एग्जांपल है? मिल्टन की लेसिडास, शैली की एडोनिस और आर्नोल्ड के थेरेसिस, ये तीनों ही किसके हैं? मोनोडी के एग्जांपल हैं, यानी तीनों ही एलेजी के एग्जांपल हैं। कुछ बातें आपको और याद रखनी चाहिए कि मिल्टन की जो लेसिडास है ये किसके मरने पर लिखी गई थी, बताओ भी। उनका एक दोस्त था एडवर्ड किंग, क्या नाम था? Edward, E D W A R D, Edward King जो था उनका दोस्त, उनके मरने पर लिखी गई थी। शैली ने एडोनिस किसके मरने पर लिखी? जॉन कीट्स के मरने पर लिखी। किसके मरने पर भाई? जॉन कीट्स के मरने पर लिखी। और स्पेंसर ने किसके मरने पर लिखी? ऑर्थर, ऑर्थर नाम का इनका एक दोस्त था, उसके मरने पर आर्नोल्ड ने क्या लिखी? थेरेसिस लिखी। क्लियर हो गई भाई बात? तीनों की तीनों एलेजीज किसके मरने पर लिखी गई, किसने लिखी गई? मिल्टन, लेसिडास, शैली, एडोनिस, आर्नोल्ड, थेरेसिस। तो ये बात आप पे याद रखेंगे। उसके बाद देखते हैं next, which of the following is an example of first pastoral elegy? इनमें से कौन सा एग्जांपल फर्स्ट पेस्टोरल एलिजी का है? यह भी पेस्टोरल एलिजी है, मिल्टन्स लेसिडास। एक बार एग्जाम में पूछा था कि इनमें से कौन सी पेस्टोरल एलिजी है, तो ये पेस्टोरल एलिजी है। ठीक है, शैली की एडोनिस जो है ये भी पेस्टोरल एलिजी है। मैथ्यू आर्नोल्ड की थेरेसिस जो है ये भी पेस्टोरल एलिजी है। स्पेंसर की एस्ट्रोफेल ये भी पेस्टोरल एलिजी है। और ये किसके मरने पर लिखी गई थी? Sir Philip Sidney, P H I L I P, sir Philip Sidney, S I D N, sir Philip Sidney के मरने पर क्या लिखी गई थी? स्पेंसर ने एक एलिजी लिखी और उस एलिजी का नाम क्या था? एस्ट्रोफेल एलिजी था। तो यानी सारी की सारी इनके बारे में बताई चुके अपन किसके मरने पर लिखी गई थी। इनमें से सबसे पहले जो ये लिखी गई थी आर्नोल्ड के थेरेसिस, इसको माना जाता है क्या? पहली पेस्टोरल एलेजी माना जाता है। क्लियर हो गई बात भाई? चलो नेक्स्ट देखते हैं।
अगर आपसे ये नहीं भी पूछें कि पहली पेस्टोरल एलेजी क्या है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको इतना याद रखना है कि पेस्टोरल एलेजीज हैं। पेस्टोरल एलेजी होती क्या है? पेस्टोरल एलेजी वो होती है जिसमें, अ, मरने वाला भी एक शेपर्ड के रूप में होता है, यानी गडरिये के रूप में होता है, और जिसको लेमेंट कर रहा होता है वो भी एक गडरिये के रूप में होता है, उसको कहते हैं पेस्टोरल एलेजी कहते हैं। ठीक है भाई, एक बार भाई मैं आप पे इस क्वेश्चन का आंसर करो जब तक मैं इसको माइक को चेंज कर लेता हूं। अभी आप इसको आप पे इसका आंसर कीजिएगा फटाफट, जब तक मैं इसको एक ही मिनट में, आधा मिनट में ही चेंज कर लूंगा। यस, वापस से आगे हैं, शुरू करते हैं। The chief characteristic of mock epic. अब किसको पढ़ेंगे अपन? मॉक एपिक को पढ़ेंगे। मॉक क्या नहीं होता है? किसी की मजाक करना, और ये किसकी मजाक करते हैं? एपिक की मजाक करते हैं। तो मॉक एपिक क्या होता है देखिएगा इसमें, a long narrative poem, epic है तो लॉन्ग नैरेटिव तो होगा ही होगा। सब्जेक्ट मैटर इज ट्रिवियल, इसका जो सब्जेक्ट मैटर होता है वो तुच्छ होता है। कैसा होता है भाई? तुच्छ होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है। Style is exalted and sublime, जबकि स्टाइल जो होती है वो बहुत शानदार होती है, यानी बहुत शानदार स्टाइल में बहुत हल्के से सब्जेक्ट मैटर पे लिख देना क्या कहलाता है? मॉक एपिक कहलाता है। इतनी बात आपको याद रखनी है। उसके बाद जो आपको याद रखना वो ये है कि मॉक एपिक का एग्जाम्पल कौन सा है। Which of the following is a notable example of mock epic, तो वो है the rape of the lock. यदि मॉक एपिक पे कोई क्वेश्चन आएगा तो मान के चलना कि वो क्या आएगा, रेप ऑफ द लॉक ही पूछेंगे आपसे। टॉमस ग्रे के ode on the death of a favourite cat, ये ओड है ही। स्विफ्ट की बैटल ऑफ द बुक, ये एक सटायर है, और ऑल ऑफ these इसका आंसर नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा इसका? ए आंसर इसका हो जाएगा भी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा question number 32, which of the following is a characteristic of ode. अब चलते हैं किस पे? ओड पे चलते हैं। इनमें से कौन सी विशेषता ओड की है? देखिएगा, पहली अ लिरिकल पोएम। ओड भी क्या होती है? एक लिरिक ही होती है, लेकिन ये लिरिक से थोड़ी सी क्या होती है? बड़ी होती है। A lyrical poem in the form of an address, ये किसी को संबोधित करके लिखी जाती है। किसको भी? जिस प्रकार से ओड टू वेस्ट विंड, तो वेस्ट विंड को संबोधित करके लिखी हुई है। ओड टू ऑटम, ऑटम को संबोधित करके लिखी हुई। क्लियर बात है। उसके बाद देखिएगा sublime and exalted in subject matter and style. इसका जो सब्जेक्ट मैटर, जो इसकी थीम और जो इसकी स्टाइल होती है, दोनों ही बहुत शानदार होती हैं, सबलाइम होती हैं। एक कॉन्शियस वर्क ऑफ आर्ट यानी बहुत ही एफर्ट के बाद लिखा होता है। ये लाइन क्यों लिखी हुई है समझिएगा, जो लिरिक होती है, L Y R I C, lyric जो होती है वो कॉन्शियस वर्क नहीं होता है। लिरिक होती है स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है अपने आप ही आती हो, वो क्या होती है? लिरिक। लेकिन ओड ऐसा नहीं होती है, ओड को लिखना पड़ता है, फिर करेक्शन करना पड़ता है, फिर लिखना पड़ता है, यानी कॉन्शियस वर्क ऑफ आर्ट होता है। जबकि लिरिक जो होती है वो स्पॉन्टेनियस होती है, नेचुरल होती है। तो इसका क्या हो गया? डी, ऑल ऑफ these हो गया। समझ में आ गई बात भैया? चलो नेक्स्ट देखते हैं। Yes, which one is not type of ode? इनमें से कौन सा एक ओड का प्रकार नहीं है? पिंडारिक ओड ओड का प्रकार है, होरेशियन ओड ओड का प्रकार है, इंग्लिश ओड ओड का प्रकार है, पेस्टोरल ओड का प्रकार नहीं है। पिंडारिक ओड का अपन समझेंगे, यहां से बहुत बार क्वेश्चन आता है। पिंडारिक ओड, इसको क्लासिकल ओड भी कहते हैं। पिंडारिक ओड को क्या कहते हैं? क्लासिकल ओड भी कहते हैं। देखो ये क्वेश्चन पूछते हैं, identify the strophe, antistrophe and epode. ये क्या है? स्ट्रोफी, एंटीस्ट्रोफी और इपोड, ये पिंडारिक ओड के पार्ट्स हैं। जब पिंडारिक ओड लिखी जाती है तो तीन पार्ट्स में लिखी जाती है, और वो तीनों पार्ट्स का नाम क्या है? स्ट्रोफी, एंटीस्ट्रोफी और इपोड। होता क्या है कि उसमें पहले जो कोर्स होता है, कोर्स का मतलब गाने वाले लोग एक साइड से दूसरी साइड जाते हैं, तो वो क्या हो गया? स्ट्रोफी। फिर वहां से वापस आते हैं, क्या हो गया? एंटीस्ट्रोफी। और फिर बीच में खड़े होकर बताते हैं, वो क्या हो गया? इपोड हो गया। ठीक है, जब मैंने आपको ओड पढ़ाया था तो इसको बहुत डिटेल से चीजों को समझाया था। आपको इतना याद रखना है, स्ट्रोफी, एंटीस्ट्रोफी एंड इपोड। यहां से क्वेश्चन आ सकता है, बहुत बार पूछा हुआ है। तो ये किसके पार्ट हैं? प्रकार नहीं, पार्ट किसके? पिंडारिक ओड के। सटायर is, अब चलते हैं अपन किस पे? सटायर। सटायर क्या होता है? Uses laughter as a weapon. व्यंग क्या होता है? लाफ्टर को एक वेपन के रूप में काम में लेता है, लाफ्टर को एक हथियार के रूप में काम में लेता है। ठीक है, it used as corrective of human vice and folly, यानी ये किस लिए यूज होता है? आदमी की जो मूर्खताएं होती हैं, उनकी जो कमियां होती हैं, उनको सुधारने के लिए इसको काम में लिया जाता है। सटायर का मुख्य उद्देश्य यही होता है। Ridicules the failing rather than the individuals. ये क्या करते हैं? रिडिक्यूल यानी मजाक उड़ाते हैं, किसी कमजोरी की मजाक उड़ाते हैं, किसी पर्टिकुलर आदमी की नहीं। यानी जो विशेष प्रकार की, जैसे किसी का लालच हो सकता है, किसी की और प्रकार की कमजोरियां हो सकती हैं, उसका मजाक उड़ाया जाता है, व्यक्तिगत नहीं होती है ये। ठीक है, तो ये क्या हो गया इसमें? ऑल ऑफ these हो गया। तो सटायर की ये विशेषताएं।
और अब आता है अपना गोथिक नॉवेल। क्या भाई? गोथिक। बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर गोथिक क्या होता है, गोथिक बताइएगा, गोथिक क्या होता है, गोथिक बताइएगा। गोथिक बेटा इतना ही होता है कि जो भी चीज डरावनी होती है वो क्या होती है, गोथिक होती है। जिसमें मिस्टीरियस चीजें होती हैं, रहस्यमयी चीजें होती हैं, वो क्या होता है, गोथिक होता है। जिसमें सोरो होता है वो क्या होता है, सोरो यानी दुख होता है, वो क्या होता है, गोथिक होता है। जिसमें ग्लूम उदासी होती है वो क्या होता है, गोथिक होता है, ठीक है। जिसमें आप लोगों को भूत प्रेत सुपरनेचुरल थिंग्स दिखाई जाती हैं वो क्या होता है, गोथिक होता है। ये जो गोथिक है, गोथिसिज्म एक्चुअली जर्मन में गोथ नाम की जनजाति थी, उस जनजाति के आधार पर ये बना हुआ है। और वैसे ही जो रोमांटिसिज्म है उसी का एक हिस्सा होता है। तो देखिएगा, गॉथिक नॉवल इंडिकेट्स हॉरर, डर, फियर, टेरर, डर, रिवेंज, ब्लड सैड, ठीक है, mystery, M I S T A R Y, mystery होती है, वो भी किसमें होती है, इसमें होती है। और क्या क्या हो सकते हैं भाई इसमें, ग्लूम इसमें हो सकता है, जी एल डब्ल्यू ग्लूम, उदासी इसमें हो सकती है, सोरो इसमें हो सकता है, sorrow S O double R O W, sorrow इसमें हो सकता है। तो ये सारी चीजें किसमें होती हैं, गोथिक में होती हैं। समझ गए भाई आप लोग? चलो अब आगे बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट एक बार फिर से समझ लीजिएगा आप गोथिक को। गोथिक का मतलब क्या होता है, डर से मतलब होता है, fear, F E A R, fear, terror, horror, mysterious चीजें इसमें होती हैं, रहस्यमयी चीजें होती हैं, ठीक है, सुपरनेचुरल चीजें होती हैं, उदासी होती है इसमें। ये सारी चीजें क्या हैं, गोथिक से रिलेटेड हैं, गोथिक नॉवल से रिलेटेड है। गोथिक ज्यादातर स्टोरीज होती हैं या फिर क्या होते हैं, नॉवेल्स होते हैं, यानी इसको गोथिक फिक्शन कहा जाता है। क्या कहते हैं, गोथिक फिक्शन कहते हैं। उसके बाद देखिएगा, pick out the one that is not an example of ode. इनमें से ढूंढिएगा जो ओड का एग्जाम्पल नहीं है। तो जॉन कीट्स की ओड टू ऑटम बहुत शानदार ओड है, जॉन कीट्स की ओड टू ऑटम, ठीक है। विलियम कॉलिंस की ओड टू इवनिंग ये भी है, पीबी शैली की ओड टू वेस्ट विंड और मिल्टन की लेसिडास, ये क्या है, एलेजी है। उसके बाद देखिएगा, इसको भी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा अभी आप यहां से। Which of the following is not a gothic novel, इनमें से कौन सा एक गोथिक नॉवेल नहीं है? Which of the following is not a Horace Walpole, Castle of Otranto, ये पहला गोथिक नॉवेल माना जाता है। ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार का कोई क्वेश्चन आता है तो आप बिल्कुल तैयार रहेंगे। इसको पहला गोथिक नॉवेल माना जाता है होरास वॉलपोल का कैसल ऑफ ओट्रेंटो, ठीक है। एन रेडक्लिफ का द मिस्ट्रीज ऑफ उडोल्फो, ये भी क्या है, गोथिक नॉवेल है। एमिली ब्रोंटे का वुदरिंग हाइट्स, आप में से कई लोगों ने वुदरिंग हाइट्स पढ़ा भी होगा, तो ये क्या है, ये आपके गोथिक नॉवेल्स के एग्जाम्पल्स हैं। सर फिलिप सिडनी का जो आर्केडिया है ये आपका पेस्टोरल रोमांस है, इसमें गोथिक जैसा कुछ नहीं है। P A S T O R L, pastoral romance, R O M A N C, इसमें पेस्टोरल रोमांस है, ठीक है, तो ये इसका नहीं है। उसके बाद अपन बढ़ते हैं आगे। Question number 39, which of the following is known as link sonnet? इनमें से कौन सी लिंक सोनेट के रूप में जानी जाती है? तो हमने पहले भी देखा कौन सी है, स्पेंसरियन सोनेट जो है वो क्या है, लिंक सोनेट है। क्यों है लिंक सोनेट? क्योंकि इसका जो स्टेंजिक पैटर्न है वो एक दूसरे को लिंक करता है। उसके बाद में देखते हैं question number 40, a story with mystery terror, इतना दिखते ही क्या मान लेना, गोथिक मान लेना बस। A story with mystery terror usually built around gloomy supernatural surrounding, वो क्या होती है, गोथिक टेल होती है। क्या कहलाती है बेटा वो? वो कहलाती है गोथिक टेल। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट चलेगा 41, a meditative or a formal and sustained poem of lament for the death of a particular person. किसी पर्टिकुलर पर्सन की डेथ पे लेमेंट के लिए लिखी जाने वाली पोएम क्या कहलाती है, एलेजी कहलाती है। क्या कहलाती है भाई, एलेजी। ठीक है, ज्यादा एक्सप्लेन की जरूरत नहीं है। The rhyming scheme of the Spenserian sonnet, इसको भी हम पहले कर चुके हैं। स्पेंसरियन सोनेट की क्या राइमिंग स्कीम होती है, देखिएगा इसमें लिंक कौन से में हो रहा है, इसमें हो रहा है, लेकिन ये अल्टरनेटिव नहीं है। A B A B B C B C C D C D E E, ये जो है ये किसकी राइमिंग स्कीम है, स्पेंसरियन सोनेट की राइमिंग स्कीम है। उसके बाद देखिएगा question number 43, a Shakespearean sonnet has the following rhyming scheme. Shakespearean sonnet की राइमिंग स्कीम कौन सी होती है, A B A B C D C D E F E F G G, ये है भाई। ठीक है, तो ये इसका सही आंसर हो गया। अब चलते हैं अपन 44 पे। A poem in which a single speaker at a critical moment addresses another whose presence is implicit in what the speaker says is. समझो इसको क्या कहना चाह रहा है। A poem in which a single speaker, यानी एक ही स्पीकर होता है, कब, a critical moment, वो किसी को एड्रेस करता है अनदर पर्सन को, जिसकी प्रेजेंस जो होती है वो केवल इम्प्लिसिट का मतलब होता है केवल निहित होती है, स्पष्ट नहीं होती है, और उसको क्या कहते हैं, ड्रामेटिक मोनोलॉग कहते हैं। ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इस प्रकार से इसकी डेफिनेशन पूछी हुई है। ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है, दो तीन चीजें आपको याद रखनी है। ड्रामेटिक मोनोलॉग में स्पीकर जो होता है वो कितना होता है, एक होता है, सिंगल स्पीकर होता है। कितना होता है भाई, सिंगल स्पीकर होता है। लिसनर प्रेजेंट होता है कि नहीं होता है, हाँ लिसनर की प्रेजेंस होती है, L I S T E N E R, listener की क्या होती है? प्रेजेंस होती है। लेकिन क्या लिसनर भी कुछ बोलता है? P R E S N C. क्या लिसनर भी कुछ बोलता है क्या? नहीं, लिसनर कुछ बोलता नहीं है, लेकिन वहाँ उसकी उपस्थिति होती जरूर है। ठीक है, तो ये ड्रामेटिक मोनोलॉग हो गया। उसके बाद देखिए, long lyric poem, serious in subject matter, elevated in style, elaborated, elaborate in its stanzaic structure. वो क्या होती है? ओड होती है। देखो लिरिक पोएम होती है, ठीक है, सीरियस इन सब्जेक्ट मैटर होती है, एलिवेटेड इन स्टाइल होती है, तो क्या होती है? ओड होती है। ये ओड की डेफिनेशन है। अभी थोड़ी देर पहले हम जब ओड की विशेषताएँ पढ़ रहे थे तो हमने सारी चीजें पढ़ी थी इसमें। उसके बाद देखते हैं 46, who is known as the master of dramatic monologue? कौन? Robert Browning. Master of dramatic monologue कौन है? Robert Browning. My last duchess, my last ride together, ये इसकी एग्जांपल्स हैं। My last ride together, my last duchess, ये एग्जांपल हैं किसके? रॉबर्ट ब्राउनिंग के। ठीक है, विक्टोरियन पोइट रॉबर्ट ब्राउनिंग। उसके बाद देखिएगा question number 47, Hopkins pied beauty in example of, Hopkins की पाइड ब्यूटी किसका एग्जांपल है? वो आपकी कर्टल सोनेट का एग्जांपल है। The scene of sin and death in Milton's Paradise Lost, Milton के पैराडाइज लॉस्ट में एक सीन आता है सिन एंड डेथ का, वो किसका एग्जाम्पल है? वो एलेगरी का एग्जाम्पल है। सिन और डेथ दोनों को ही क्या क्या वहाँ पर्सोनिफाइड किया हुआ, P E R S O N I F I D, क्या क्या हुआ इसको पर्सोनिफाइड किया हुआ है, तो ये आपका एलेगरी का एग्जाम्पल है। और अब जो इसमें है question number 49, curtal sonnet consist of, curtal sonnet में कितनी लाइन होती हैं? साढ़े दस लाइन होती हैं। कितनी भाई? साढ़े दस लाइन होती हैं। रेगुलर सोनेट की कितनी? थ्री फोर्थ लाइन होती है। साढ़े दस कहीं ऑप्शन नहीं है, इसलिए क्या लिखेंगे? ग्यारह लाइन लिख देंगे इसमें। क्लियर है? और अब चलते हैं अपन इसमें question number 50, a long poem telling the story of the leader of the whole community, leader of the whole community. देखो लॉन्ग पोएम है, टेलिंग द स्टोरी का मतलब है नरेटिव, एंड ए कैसी पोएम है ये? नरेटिव पोएम है, लॉन्ग नरेटिव पोएम। स्टाइल कैसी है? लॉफ्टी स्टाइल, शानदार स्टाइल है। तो ये किसकी विशेषताएँ हैं? ये एपिक की विशेषताएँ हैं। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? एपिक आ जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हमने 50 क्वेश्चंस किए लिटरेरी टर्म्स के। ये जो फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम है उसके सिलेबस के टोटल लिटरेरी टर्म्स हमने करवा दिए हैं। कुछ लिटरेरी टर्म्स जो बाकी अन्य सिलेबस में जैसे सेकंड ग्रेड है, रीट वगैरह के लिए, उनके कुछ क्वेश्चंस और भी पढ़ने पड़ सकते हैं, लेकिन फर्स्ट ग्रेड के लिए तो बिल्कुल कंप्लीट है। आप इससे अपना रिवीजन कर सकते हैं। Thank you, thank you, thank you very much.